ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए, हम लोग बात करने वाले हैं, लगातार पांचवा समन दिया गया, लेकिन फिर भी arvind kejriwal जो कि मुख्यमंत्री भी हैं दिल्ली के, aam aadmi party के संयोजक हैं, और जिस तरीके से लिकर स्कैम हुआ उसको लेकर जब भी ईडी उनके पास जाती थी, उनके मंत्रियों के पास जाती थी, तो ईडी को ये सीधा कह दिया जाता था कि ये राजनीति से ओतप्रोत है, इसलिए नहीं जाएंगे। लगातार इतनी बार प्रेशर करने के बाद भी, अब देखिए हेमंत सोरेन 10 ईडी के जो समन थे उनके 10 समन को जब एक्सेप्ट किया, उसके बाद ग्यारह मतलब दसवें समन के बाद उनको अरेस्ट करना पड़ा। तो ये झूठ का डिले हुआ। ईडी ने एक फैसला जो किया, और मतलब एक ऐसा फैसला जिसमें ईडी को खुद कोर्ट पे जाना पड़ा, समन नहीं कोई एक्सेप्ट कर रहा। अगर किसी तरीके से एक जनरल इंसान होता है, सपोज कीजिए कि किसी इंसान के ऊपर ईडी का शिकंजा होता तो वो उसको जाना पड़ता है, लेकिन ये मुख्यमंत्री बनकर लोग सोचते हैं कि उनसे बढ़कर कोई नहीं है, जबकि उनको ये पता होना चाहिए शनिदेव अभी अपने मूल त्रिकोण राशि में गोचर कर रहे हैं। शनिदेव मूल त्रिकोण में ऑलरेडी गोचर कर रहे हैं, 11 फरवरी के बाद अस्त होंगे। कोर्ट ने जो डेट दिया है वो 17 फरवरी से पहले आने के लिए कहा गया है। तो क्या 17 फरवरी से पहले जब ये जाएंगे और शनिदेव जिनको न्याय का देवता कहते हैं वो अस्त हो जाएंगे, तो क्या अभी भी केजरीवाल बचेंगे या केजरीवाल को जेल जाना होगा? aam aadmi party को लेकर प्रिडिक्शन इस चैनल पर किया गया था, बहुत पहले ही किया गया था। मुझे याद है कि पिछले साल का प्रिडिक्शन था जिसमें सबसे पहले मनीष सिसोदिया पर प्रिडिक्शन किया गया, संजय सिंह पर प्रिडिक्शन किया गया, और उससे पहले इनके जो स्वास्थ्य मंत्री थे सत्येंद्र जैन, उन पर प्रिडिक्शन किया गया। ये सभी जेल में जा चुके हैं। aam aadmi party के लिए एक थंबनेल भी दिया गया था, आप होगी साफ। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आप ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा, आप होगी साफ। तो आप कब साफ होगी? जब उनके जो संयोजक है और इनके जो पूरे मंत्रियों की लिस्ट है सब अगर जेल में जाएंगे तभी तो साफ होगी। हालांकि जेल मतलब इनका बहुमत तो रहेगा, अब ये जेल से संचालित करेंगे चीज़ों को लेकर, लेकिन अब बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं है समय, और इनके जो, इनका जो अच्छा समय था ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है। और मैंने ये प्रेडिक्शन दिया था कि अक्टूबर नवंबर के आसपास इनको भी जेल में होना चाहिए, हालांकि वो भी शिफ्ट हुआ अक्टूबर नवंबर के जगह पर अब ये फरवरी आ रहा है और ईडी पूछताछ करने के लिए जा रही है। जिस चीज़ से ये बच रहे हैं, कभी मौन व्रत धारण कर ले रहे हैं, कभी कह रहे हैं कि मुझे मध्य प्रदेश में चुनाव है उसके लिए जाना है, स्टार प्रचारक हैं, जबकि मध्य प्रदेश में ज़ीरो सीट aam aadmi party को मिली, कभी कुछ कभी कुछ। और इनकी जो इनके साथी हैं आतिशी, उनका भी बयान आपने सुना होगा, उल्टे सीधे बयान देकर जनता को गुमराह करना चाहती हैं। ज्योतिषीय रूप से अगर मैं कहूँ यहाँ पर तो प्रेडिक्शन पहले ही इस चैनल पे की गई है, और इस समय थोड़ी सी परेशानी क्या है कि शनिदेव जिनको न्यायाधीश कहा जाता है, न्याय के देवता हैं और अस्त हैं, और जो डेट आ रहा है 11 फरवरी से लेकर 18 मार्च तक अस्त रहेंगे। और मंगल देवता जो बहुत ही एग्रेसिव माने जाते हैं, अगर आपको याद होगा पिछले वीडियो में ही मैंने बोला था कि अप्रैल और मार्च की भविष्यवाणी में कि मंगल देवता जैसे ही राशि परिवर्तन करके अपने उच्च राशि में जाएंगे, वैसे ही बॉम्ब ब्लास्ट होना, अग्नि चीज़ों का बहुत ज़्यादा प्रज्वलित होना, क्योंकि अग्नि तत्व सूर्य भी होते हैं, अग्नि तत्व मंगल भी होते हैं, केतु के अंदर भी अग्नि वाली प्रॉपर्टी है और इनका कॉम्बिनेशन बनने जा रहा है। और ये 12 से 18 के बीच में सबसे ज़्यादा हाई अलर्ट पे रहेंगे। अभी पटाखे फैक्ट्री में जो जिस तरीके से लोग लोगों की मृत्यु हुई है, ये सारी चीज़ें, और बहुत सारे लोग घायल, लगभग 200 लोग घायल हुए हैं जैसा रिपोर्ट मैंने चेक किया। तो ये मंगल का प्रभाव शुरू हो चुका है। और इनकी जो कुंडली बनती है, मक, जो केजरीवाल की जो कुंडली बनती है, वो निश्चित रूप से मैं बता दूं कि इस समय इतनी कमज़ोर है, भले ही शनि इनके अभी दशम भाव में गोचर कर रहे हैं, और जैसे ही ये गोचर करेंगे, डेट होगा 25 मार्च 2023, 29 मार्च 2023, 29 मार्च सॉरी 2025 मैं कहूँगा, 29 मार्च 2025, जब शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि से निकल जाएंगे और मूल त्रिकोण राशि ने में जब ये जाएंगे तो उसके बाद इनका जो राजनीतिक करियर है वो बहुत तेज़ी से कमज़ोर पड़ना प्रारंभ हो जाएगा।
जितने लोगों की सिंपैथी थी उतनी सिंपैथी, क्योंकि देखिए सच्चाई जब आएगा, जब सच्चाई सामने आएगी तो पता चलेगा। हमारे व्यूअर ज़रूर प्रश्न लिख रहे हैं कि गुरुजी केवल ईडी ने बुलाया है, इसका मतलब जेल तो नहीं है। ठीक है, आपकी बात एकदम रिस्पेक्ट कर रहा हूँ, आपने जो कमेंट लिखा है रिस्पेक्ट कर रहा हूँ, लेकिन प्रेडिक्शन मैं ये यहाँ पर दे रहा हूँ, मेरे थंबनेल में ही लिखा हुआ है, अब तो जेल जाना ही होगा। और जेल जाने के लिए पहले भी ये बोला गया था 18 फरवरी तक का पॉलिटिकल प्रेडिक्शन दिया गया था, 1 फरवरी से लेकर 18 फरवरी फरवरी के बीच में बहुत सारी हलचल होगी, बिहार के लिए, झारखंड के लिए, दिल्ली के लिए, सभी के लिए बोला गया था। और दो प्रदेशों में तो आपने देखा एकदम सटीक साबित हुआ प्रेडिक्शन। अब ये मैंने बोला था अब अगली अगली जो चीज़ें हैं वो दिल्ली में आएगी, और दिल्ली भी 18 से पहले ही होना था। 18 से पहले अगर कोर्ट का समन दिया गया है, आपने देखा कोर्ट का समन के बाद मुख्यमंत्री को गिरफ्तार, पहले मुख्यमंत्री थे हेमंत सोरेन जी, जिनको गिरफ्तार कर लिया गया, क्योंकि इतनी बड़े स्कैम में फंसे हुए थे, तो इसमें उन्होंने कोर्ट में अर्जी भी दी, लेकिन वो भी एक्सेप्ट नहीं हुआ। तो जब आप काम गलत करेंगे तो निश्चित रूप से उसका प्रभाव भी जो रहेगा उसमें कोई आपको हेल्प नहीं करने वाला है। आप अपने पोस्ट को लेकर बचने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन फाइनली वही होगा जो भगवान ने लिखा है। शनिदेव इस समय अस्त रहेंगे और अस्त शनि न्याय देने में थोड़ा सा डिले करने की कोशिश कर सकते हैं। मेरा प्रेडिक्शन है, क्योंकि 7 दिन का ही समय वो मिल रहा है, 17 तारीख तक का समन मिल रहा है जो आना है, और अब की बार तो इनको जाना ही पड़ेगा क्योंकि कोर्ट का आदेश है। अगर कोर्ट के आदेश को भी नहीं मानते हैं तो फिर मेरे ख्याल से इनका विज़न क्लियर रहेगा कि वो किसी की बात को नहीं मानेंगे, उनको उनका विचार कुछ और रहेगा। लेकिन मुझे लगता है कि कोर्ट की बात को मानकर उनको जाना पड़ेगा। और जो भी उल्टे सीधे आरोप लगाए जा रहे हैं ईडी पर, उस आरोप के कारण जो है आतिशी ने जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था उसमें भी ये सारी होंगी। अब लोग कुछ सोच रहे होंगे कि यहाँ तो पॉलिटिकल प्रेडिक्शन मैं देने जा वो बताते जा रहा हूँ, राजनीतिक प्रवक्ता के रूप में बोलना, बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट करते हैं, लेकिन मैं तो अपने प्रेडिक्शन पे बात कर रहा हूँ। मैंने जो प्रेडिक्शन दिया था वो क्या चीज़ दिया था, उस चीज़ के बारे में बात किया जा रहा है। हमारे व्यूअर हैं वो कह रहे हैं कि वो विदेश भाग जाएंगे। विदेश भाग जाएं या कहीं पर भी चले जाएं, उनको उनका बचना मुश्किल हो गया है। मैक्सिमम समय जो है, मैंने बोला था कार्यकाल जो रहेगा ये अपना पूरा कर लेंगे लगभग लगभग। अब ये जेल से बैठ के ही कार्यकाल पूरा करेंगे। जेल गिरफ्तार होने के बाद भी जो है ये जेल से सरकार को चलाने की कोशिश करेंगे।
अब अगला एक्शन क्या होगा, ये तो जब ये गिरफ्तार होंगे, समन पूछा जाएगा और उस पर चीज़ें आएंगी और ईडी उसको गिरफ्तार करेंगे। 18 तारीख तक का डेट है, 18 तक अगर हो जाता है सब कुछ तो अच्छा है। 18 के बाद थोड़ा सा फिर डिले होने की संभावना बन जाती है, क्योंकि फिर लोकसभा चुनाव भी आएंगे और अप्रैल और मार्च का जो टाइम है, ऑलरेडी रेड अलर्ट मैंने बताया है, बहुत सारी घटनाएं घटित हो सकती हैं, उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। लेकिन मेरा तो यही प्रेडिक्शन है कि अब इनके जेल जाने की संभावना बहुत जल्दी बन रही है और जेल जाना ही पड़ेगा इनको, और इसका लोकसभा चुनाव पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। तो अभी के लिए इतना ही, केवल जो प्रेडिक्शन दिया गया था उसके बारे में बात यहाँ पर कर रहा हूँ। आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। प्रश्न यही है कि क्या केजरीवाल को लगातार समन किया जा रहा है, समन भेजा जा रहा है, उसके बाद भी नहीं आए, तो क्या उनको ऑनेस्ट होते तो क्या उनको जाना नहीं चाहिए था क्या? एडवोकेट गोविंद बाबूजी बोल रहे हैं अभी सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट में जाएंगे। हाँ, ये देखिए, ये तो बड़ी सिंपल सी बात है, इसमें एस्ट्रोलॉजी की बात ही नहीं आती है। एक कोर्ट से खारिज होता है तो दूसरे कोर्ट में जाएंगे, दूसरे कोर्ट से खारिज होता है, और जब तक सबसे टॉप वाले कोर्ट में नहीं होगा तब तक जो है ये ऐसी संभावना रहेगी। लेकिन कोर्ट ने जो निचली कोर्ट में रिक्वेस्ट मतलब जो रिज़ल्ट आया है, उस सबसे पहले तो निचली कोर्ट से ही आप स्टार्ट करेंगे, डायरेक्ट आप हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट तक नहीं जाएंगे, तो वो वो अलग चीज़ है। लेकिन न्यायाधीश थोड़ा सा अस्त होंगे तो न्याय की प्रक्रिया में थोड़ा सा डिले होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। लेकिन एक चीज़ तो कन्फर्म है कि जेल तो इनको जाना है, आज नहीं तो कल इनको जेल जाना है, और 18 तारीख तक का ही मेरा समय था जिसके अंदर इनको आना था। तो एक क्विक रिव्यू था प्रेडिक्शन पर, अभी के लिए इतना ही। आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।